Doubtnut पर आप पाएं कोटा के बेस्ट और टॉप टीचर्स जैसे NV sir, GB sir, Akanksha ma'am के फ्री वीडियो लेक्चर्स। आज ही डाउनलोड कीजिए Doubtnut ऐप।
हेलो एवरीवन, तो आज JEE Mains 2020 के क्रैश कोर्स में नेक्स्ट चैप्टर है हमारा parabola. तो इस चैप्टर में हम प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चंस लेंगे और 2020 के हम जनवरी के क्वेश्चंस लेने वाले हैं। ठीक है, तो JEE Mains 2020 के इस जो मई में आपके मई एंड में आपका जेईई मेंस आने वाला है, जैसा कि एनटीए ने बताया है, उसके क्रैश कोर्स के लिए आज हमारा कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में नेक्स्ट चैप्टर है parabola. अभी तक हमने स्ट्रेट लाइंस कर लिया है, सर्कल्स कर लिया, parabola, फिर इलिप्स, हाइपरबोला, फिर आपके पास ट्रिग्नोमेट्री बचा हुआ है। उसके बाद हम स्टार्ट करेंगे वेक्टर एंड थ्री डी और मैथमेटिकल रीजनिंग, ये चैप्टर हम करने वाले हैं। ठीक है, तो चलते हैं आज parabola के क्वेश्चंस आपको करवाते हैं सभी। तो फर्स्ट क्वेश्चन क्या आज का हमारे पास JEE Mains 2020 के इस क्रैश कोर्स में parabola चैप्टर पर। तो फर्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारे पास parabola का, if the area of triangle whose one vertex is at the vertex of the parabola. इस parabola का एक जो वर्टेक्स है वो हमारे पास, वो वर्टेक्स parabola का एक ट्रायंगल का एक वर्टेक्स है। तो दो वर्टेक्स क्या है हमारे पास ट्रायंगल के, बट हमें एरिया दिया हुआ है। And the other two vertices are the point of intersection of the parabola and Y axis. जो वाई एक्सिस के साथ यदि parabola कट कर रहा है वो दोनों पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन ही हमारे पास दोनों वर्टेक्स है ट्रायंगल के रिमेनिंग दो वर्टेक्स, एक vertex vertex of the parabola है। तो तीनों वर्टेक्स मिल गए हमारे पास ट्रायंगल के। उसका एरिया हमें दे रखा है 250 स्क्वायर यूनिट्स, उस एरिया ऑफ ट्रायंगल हमें दे रखा है। हमें फाइंड आउट करना है वैल्यू ऑफ ए, ये ए क्या है। ठीक है, तो सबसे पहले हम डायग्राम बना लेते हैं। तो सबसे डायग्राम बनाने पहले इक्वेशन क्या है हमारे पास, y square plus four times of x minus a square equals to zero. ये हमारे पास इक्वेशन ऑफ parabola है। थोड़ी इसका मैनिपुलेट कर लेते हैं, स्टैंडर्ड फॉर्म में होता था, स्टैंडर्ड फॉर्म में इसको बना लेते हैं। तो क्या हो जाएगा, वाई स्क्वायर इक्वल्स टू, इसको राइट हैंड साइड ले जाएंगे तो minus four times of x minus a square. तो ये किस टाइप का parabola है, ये parabola है जिसका एक्सिस एक्स एक्सिस है बट ये नेगेटिव एक्सिस की तरफ ओपन हो रहा है। ठीक है, तो सबसे पहले कोऑर्डिनेट एक्सिस ड्रॉ कर लेते हैं, इसका डायग्राम बनाते हैं। चलो स्टार्ट करते हैं। ठीक है, तो at x is equal to zero पर वाई की वैल्यू क्या है, at x is equal to zero पर वाई की वैल्यू क्या आ रही है हमारे पास, जीरो पुट करेंगे तो प्लस फोर ए स्क्वायर, तो y square equal four a square means y equal to plus minus two a, y axis पर plus two a minus two a पर कट करेगा। और वाई की वैल्यू जीरो हो गई तो एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी, एक्स एक्सिस को कहाँ पर कट करेगा ये हमारे पास, ये जीरो होते ही हमारे पास x equal to a square, a square पर। ठीक है, और ये इस तरह होगा हमारे पास। तो ये parabola कैसा हो जाएगा, ये हमारे पास parabola है। या हम बनाना चाहें इस parabola को कुछ और अलग तरह से, तो ये parabola किस टाइप का है, ये parabola इस टाइप का parabola है। तो एक्स एक्सिस पर कहाँ पर कर रहा है, ए स्क्वायर, वाई की वैल्यू जीरो है, ए स्क्वायर कॉमा जीरो पर। ठीक है, वाई एक्सिस को एक्स इक्वल टू जीरो पर y plus minus two a means x is equal to zero तो प्लस टू ए और माइनस टू ए। तो मेरे को क्या दे रखा है, माइनस टू ए।
कि वर्टेक्स ऑफ द parabola, ये हमारे पास वर्टेक्स पर, ये हमारे पास ट्रायंगल का एक वर्टेक्स है। लेट सपोज इसको मैं मान लेता हूँ पॉइंट ए, और अदर टू वर्टेक्स क्या है, जब ये parabola वाई एक्सिस को कट कर रहा है, मीन्स यहाँ पर कट कर रहा है, तो ये दोनों वर्टेक्स इसके ट्रायंगल के दूसरे दो वर्टेक्स है। तो ये एक ट्रायंगल फॉर्म हो गया हमारे पास यहाँ से यहाँ तक, ये ट्रायंगल और ये ट्रायंगल, ठीक है। तो इस पॉइंट को मैं मान लेता हूँ बी और इसको सी, तो ये ए बी सी ट्रायंगल मिल गया, ए बी सी, ये तीनों वर्टेक्स हमें पता है, ठीक है। इसका एरिया ऑफ ट्रायंगल हमें दे रखा है 250 units, means area of the triangle, area हमें दे रखा है 250 स्क्वायर यूनिट्स, ठीक है, square units. Area of triangle हो क्या जाएगा, एरिया निकालो पहले ट्रायंगल का, area of triangle A B C, तो वो क्या हो जाएगा, देखो ये परपेंडिकुलर है हमारे पास, ये परपेंडिकुलर है, ये ओ पॉइंट है तो ओ ए, ये डिस्टेंस है कितनी, ए स्क्वायर जितनी तो है, क्योंकि इसके कोऑर्डिनेट क्या है, ए स्क्वायर कोमा जीरो, ठीक है। तो एरिया ऑफ ट्रायंगल क्या हो जाएगा, हाफ ऑफ बेस, इसका बेस है बी सी मान ले, तो बेस बी सी की डिस्टेंस क्या है, ये टू ए है, ये टू ए, तो टोटल कितने होगी, four A, base into height, height क्या है इस ट्रायंगल की, ये हाइट ए स्क्वायर के इक्वल है। तो इसको टू से कैंसिल आउट करेंगे टू टाइम्स, तो ये आ जाएगा टू ए क्यूब, ये मेरे पास एरिया आ गया, ठीक है। अब ये एरिया हमें दे भी रखा है, टू ए क्यूब की वैल्यू क्या है हमें दे रखी है, area of the triangle 250 square units के इक्वल है। तो टू से कैंसिल आउट करेंगे, ये हो जाएगा 150 टाइम, 125 टाइम्स, तो ए क्यूब की वैल्यू आ गई हमारे पास 125, 125। तो ए की वैल्यू क्या हो जाएगी, इसका क्यूब रूट लेंगे दोनों तरफ, क्यूब रूट लेंगे तो हमारे पास ए की वैल्यू क्या आ गई 5, तो ए इक्वल टू 5, जो अननोन था ए हमसे पूछा था क्वेश्चन में, वो आ गया इक्वल टू 5 आ गया, तो ए की वैल्यू आ गई 5। अब ऑप्शन चेक करो कौन सा ऑप्शन करेक्ट है। हमसे क्वेश्चन पूछा है value of A equal to 5, means option B option ही यहाँ पर करेक्ट है, ठीक है। ये क्वेश्चन आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है parabola चैप्टर का। अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारे पास आज के इस क्रैश कोर्स में parabola चैप्टर में, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, locus of mid point of the line segment joining the focus to a moving point on the parabola y square equal to four x is another parabola with what directrix, उसकी डायरेक्ट्रिक्स बतानी क्या है, ठीक है। तो सबसे पहले हम डायग्राम यहाँ पर बना लेते हैं कि क्या दिया कि locus of mid point of line segment, कोई लाइन सेगमेंट उसका मिड पॉइंट का लोकस हमें फाइंड आउट करना है, जो किसको ज्वाइन कर रही है, focus to a moving point on the parabola, एक फोकस और एक पॉइंट है उस parabola पर। तो सबसे पहले एक डायग्राम ड्रॉ कर लेते हैं। parabola हमारे पास किस टाइप का है, y square equal to four x, ये हमारे पास एक parabola हो जाएगा जिसका एक्स एक्सिस, इसका एक्सिस ऑफ द parabola हो जाएगा, ये parabola है, ठीक है। इसके फोकस क्या हो जाएगा, अब y square equals to four a x के लिए फोकस ऑफ द parabola क्या होगा, एस के कोऑर्डिनेट क्या होंगे, ए कोमा जीरो, एस के कोऑर्डिनेट हो गए ए कोमा जीरो, ठीक है। अब कोई भी पॉइंट पी है इस parabola पर, मान लेते हैं एक्स कोमा वाई, तो ये एक्स कोमा वाई इसको सेटिस्फाई करना चाहिए, means y square equal to four a x.
ठीक है, अब हमें क्या दिया, हमें निकालना है कि locus of mid point of line segment joining the focus to a moving point on the, तो ये पॉइंट पी इस पर मूव कर रहा है parabola पर, तो इस पॉइंट को और इस फोकस को ज्वाइन करने वाली लाइन का जो मिड पॉइंट है उसका लोकस हमें फाइंड आउट करना है। लेट सपोज उसका मिड पॉइंट है क्यू एच कोमा के, ये लोकस ऑफ द, तो let locus, let locus of mid point is Q H comma K हम मान लेते हैं। ठीक है, अभी पॉइंट पी इस parabola पर मूव कर रहा है, ये यहाँ भी हो सकता है, यहाँ भी हो सकता है, मूव कर रहा है ये तो, ठीक है, बट ये फिक्स पॉइंट है एस तो, ठीक है, तो क्यू क्या हो जाएगा, mid point of P S, Q is Q point, Q is mid point of P S, P S का मिड पॉइंट है, तो पी एस का मिड पॉइंट है तो क्यू के कोऑर्डिनेट्स क्या है, एच कोमा के, ओके, तो मिड पॉइंट क्या हो जाएगा पी एस का, वो भी एच कोमा के होगा, ठीक है, इक्वल होगा, पी एस के मिड पॉइंट हो जाएंगे x plus a x coordinate by two और y coordinate y plus zero by two y by two, इसको कंपेयर कर लो, ठीक है, ये भी क्यू के कोऑर्डिनेट ही तो हैं ये भी, क्योंकि इसका मिड पॉइंट है क्यू होगा, तो x equals to x plus a by two and k equals to y by two. तो यहाँ से x की वैल्यू निकालो, x की वैल्यू क्यों निकाल रहा हूँ, x की वैल्यू इसलिए निकाल रहा हूँ x और y की, क्योंकि h और k में, क्योंकि x और y की वैल्यू h और k में आएगी, और x और y मेरे को पता है क्या है, x comma y, ये पॉइंट P है जो कि parabola पर मूव कर रहा है, हमें पता है पॉइंट P किसको सेटिस्फाई करेगा, इस parabola की इक्वेशन को सेटिस्फाई करेगा या x comma y, तो x comma y निकालो यहाँ से, x इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, ये टू इधर मल्टीप्लाई होगा टू एच माइनस ए, और यहाँ से y equals to क्या हो जाएगा टू के। अब मेरे को पता है x और y पॉइंट P है, x comma y, और वो पॉइंट P parabola पर है, कौन से parabola पर, y square equal to four a x, इस parabola पर लाई करता है, तो x और y इसमें पुट कर दो, y की वैल्यू क्या है टू के, तो टू के का whole square equal to four a into x की वैल्यू क्या हो जाएगी टू एच माइनस ए, ठीक है, तो यहाँ से होल स्क्वायर करो four k square equal to ये आ जाएगा four a times of two h minus a, four से फोर कैंसिल आउट हो गया, तो क्या आ गया locus of mid point of line joining the segment focus and the point on the parabola k square equals to a times of two h minus a, ठीक है, या फिर इसको हम लिख सकते हैं y k square equals to two, इसमें कॉमन लेंगे तो two a times of h minus two common लिया तो क्या हो जाएगा ए बाई टू आ जाएगा यहाँ पर, ये आ गया लोकस ऑफ मिड पॉइंट, क्या आ गया क्यू का मिड पॉइंट क्या आ गया, एच और के को एक्स और वाई में कन्वर्ट कर दो तो के को वाई में, तो ये आ जाएगा y square equals to two a times of x minus a by two, ये आ गया मेरे पास लोकस ऑफ मिड पॉइंट, ठीक है, ये आ गया लोकस ऑफ मिड पॉइंट। अब मेरे को क्या फाइंड आउट करना, locus of mid point he find out करना है या और कुछ फाइंड आउट करना था, मेरे को फाइंड आउट करना locus of mid point of the line segment joining the focus to a moving point on the parabola Is another parabola, yes parabola तो आ गया, ये तो ये तो parabola ही है, y square equal four x type का ही, ठीक है। parabola हमें पूछा है विद डायरेक्ट्रिक्स, उसकी डायरेक्ट्रिक्स फाइंड आउट करनी है। चलो इसकी डायरेक्ट्रिक्स फाइंड आउट करनी है तो डायरेक्ट्रिक्स क्या होती है, जैसे ये y square equal to four x parabola होता है तो इसकी डायरेक्ट्रिक्स क्या होती, इसकी डायरेक्ट्रिक्स ये हो जाती है हमारे पास, क्या x equals to minus a होती है, ठीक है। यहाँ पर ओनली x है, ठीक है, बट यहाँ ओनली x नहीं है, यहाँ पर x minus a by two है, यहाँ से x minus a by two हो जाती, तो x minus a by two का क्या हो जाता, तो x minus a by two equals to a। अब a है ये क्या है, तो इसमें a नहीं है क्योंकि यहाँ पर हमें पता है four a is equals to four a dash equals to two a, तो ये a dash की वैल्यू क्या होगी, two a by four which is a by two, a by two है, यहाँ पर a नहीं है पूरा, तो यहाँ ए बाई टू हो गया, अभी प्लस ए बाई टू हो गया, माइनस ए बाई टू। तो मेरे को बताओ पहले यहाँ पर, यहाँ पर हमने क्या लिया था, इस parabola के लिए डायरेक्ट्रिक्स की इक्वेशन क्या थी, एक y square equal to four x था, तो x is equal to minus a था, बट यहाँ पर ए क्या है, ए बाई टू, तो माइनस में होगा वो भी, ठीक है, माइनस ए बाई टू, ठीक है, तो ये होती है, ये तो total complete x minus a है, और ये यहाँ पर ए नहीं है क्योंकि टू ए, तो इसलिए यहाँ पर ए बाई टू हो गया, ए बाई टू भी फिर माइनस में, ठीक है। तो यहाँ से x is equal to minus a by two इधर जाएगा तो प्लस ए बाई टू और minus a by two zero बना देगा, x equal to zero. ये मेरे पास डायरेक्ट्रिक्स की इक्वेशन हो जाएगी जो locus of mid point of आया हमारे पास इन दोनों पॉइंट्स को ज्वाइन करने वाले का, ठीक है। तो Q का लोकस आ गया हमारे पास एक parabola और उसकी डायरेक्ट्रिक्स क्या है उस parabola की, x is equal to a। तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट है, सी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, थर्ड ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आज का हमारे पास parabola में। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारे पास, नेक्स्ट क्वेश्चन है if the line a x plus y equals to zero touches both the curve x square plus y square equals to one and y square equals to four, four root two into x, then mod c की वैल्यू हमें फाइंड आउट करनी है, ठीक है। तो ये लाइन है जो टच कर रही है, बोथ the curves को टच कर रही है। तो लाइन क्या है हमारे पास, a x plus y, a x plus y equals to c. तो इसको हम लिख, लिख, लिख देंगे y equals to minus a x plus c, ये हो जाएगा। अब ये parabola इसको भी टच कर रही है, means y square equals to four root two into x. तो इसके लिए फोर ए की वैल्यू क्या हो जाएगी, four a is four root two है यहाँ पर, तो फोर से फोर कैंसिल आउट हो गया, a is equal to root two, ठीक है। अब यहाँ पर हमारे पास क्या है कि इस parabola के लिए, किसी भी parabola के y square equal to four x के लिए इक्वेशन ऑफ टेंजेंट क्या होती है, ये होती है y equals to m x plus a by m, ठीक है। अब यहाँ पर m क्या हो गया, ये टेंजेंट है, तो क्योंकि ये इसके लिए टेंजेंट है इस parabola के लिए भी, क्योंकि दोनों कर्व्स को टच कर रही है। तो m की वैल्यू आ गई, दोनों इक्वेशन को कंपेयर करेंगे माइनस ए, और c की वैल्यू क्या आ गई ए बाई एम, ठीक है, तो c is equals to a यहाँ पर क्या है, इस parabola ये ए वाला ए है, ये है रूट टू अपॉन एम क्या है माइनस ए, ये होगी सी की वैल्यू। ठीक है, इस सी की वैल्यू। तो इक्वेशन क्या होगी, y equals to minus a x और minus root two by a, ये आ गई इक्वेशन ऑफ टेंजेंट parabola से। तो ठीक है, इस इक्वेशन कैसा बन गया। अब हमें पता है कि ये टेंजेंट किसके लिए भी है, ये इस सर्कल के लिए भी टेंजेंट है। अब सर्कल के लिए भी टेंजेंट है तो यदि ये सर्कल है और इसके लिए कोई भी एक लाइन टेंजेंट है, ये लाइन यदि इसके लिए टेंजेंट है तो इसके लेंथ ऑफ परपेंडिकुलर क्या होगा हमारे पास रेड सेंटर से, ये length of perpendicular equals to radius के इक्वल होगा, ये रेडियस के इक्वल। सेंटर के कोऑर्डिनेट्स क्या है इस सर्कल के, जीरो कॉमा जीरो, रेडियस क्या है वन यूनिट। तो इस पर लेंथ ऑफ परपेंडिकुलर किसके इक्वल होगा, लेंथ ऑफ परपेंडिकुलर यहाँ से हमारे पास क्या हो जाएगी, इक्वेशन को हम ऐसे लिखेंगे, इस दोनों इसको हम लेफ्ट हैंड साइड लाएंगे तो a x plus y plus root two upon a equal to zero. तो जीरो कॉमा जीरो से लेंथ ऑफ परपेंडिकुलर निकालो, मोड ऑफ जीरो कॉमा जीरो से करेंगे तो root two by a upon square root of ये हो जाएगा ए स्क्वायर प्लस वन, और ये डिस्टेंस किसके इक्वल है, रेडियस के इक्वल। रेडियस के इस सर्कल के लिए, इस सर्कल के लिए रेडियस है हमारे पास वन यूनिट के इक्वल। ठीक है, तो यहाँ से हमारे पास क्या आ जाएगा, इस रूट टू वाली root of a square plus one को इधर ले जाएंगे तो क्या होगा, root two by a equals to square root of a square plus one. दोनों तरफ स्क्वायर करते हैं, दोनों तरफ स्क्वायर करेंगे तो क्या हो जाएगा, two by a square equals ये हो जाएगा ए स्क्वायर प्लस वन। ठीक है, अब इस ए स्क्वायर से इधर मल्टीप्लाई करेंगे तो two equals to a raise to power four plus a square, तो क्या हो जाएगा a raise to power four plus a square minus two is equal to zero. तो यहाँ से इसके फैक्टर्स करेंगे तो क्या हो जाएगा a raise to power four plus two a square minus a square minus two equals to zero. तो यहाँ से ए स्क्वायर हम कॉमन ले लेते हैं, क्या हो जाएगा ए स्क्वायर प्लस टू, और इसमें से माइनस वन कॉमन लेंगे तो a square plus two equals to zero. तो ए स्क्वायर की वैल्यू क्या क्या आ गई यहाँ से, a square equals to one या फिर माइनस टू। अब ए स्क्वायर माइनस नेगेटिव तो आएगा नहीं, ठीक है, माइनस तो होगा नहीं क्योंकि पॉजिटिव होगा, तो positive value only a square की क्या हो जाएगी one. A square equal to one है तो ए की वैल्यू क्या हो जाएगी प्लस माइनस वन। अब देखो हमें क्या फाइंड आउट करना था, क्वेश्चन में क्या पूछा था, क्वेश्चन में पूछा था कि हमें पूछा है कि मोड सी क्या होगा, किसके इक्वल होगा। अब मोड सी है क्या, मोड सी तो मेरे पास ये वैल्यू आई थी, ठीक है, mod c is c is root two upon minus a, ठीक है, तो c is equal to root two upon minus a, ठीक है। तो मोड सी करेंगे तो मोड सी क्या हो जाएगा, दोनों तरफ मोड लेंगे, मोड सी लिया, मोड सी क्या हो जाएगा mod of root two upon minus a का मोड, तो यहाँ से आ जाएगा root two upon mod a, ठीक है, root two upon mod a, a कुछ भी हो, प्लस होगा मोड वन, प्लस वन होगा तो भी वन होगा, माइनस वन हो गया तो mod of minus one is one ही होगा। तो यहाँ से मोड सी की वैल्यू क्या आ गई, रूट टू, क्या आ गई, रूट टू, इसका आंसर हो जाएगा root two, mod c is equal to root two. अब कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, mod c is equal to root two means option C यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, ये इसका आंसर है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर parabola के इस चैप्टर में। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आज का हमारे पास, तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, equation of tangent to the parabola x square equals to eight y which makes an angle theta with the positive direction of x axis. Positive direction of x axis के साथ में एंगल थीटा बना रही है तो उसकी स्लोप क्या हो जाएगी लाइन की, स्लोप ऑफ लाइन या फिर स्लोप ऑफ टेंजेंट हम बोल देंगे m which is equal to tan theta, क्योंकि हमें पता है theta angle the with the x axis बना रही है वो लाइन। ठीक है, अभी ये हमारे पास क्या है, इक्वेशन ऑफ टेंजेंट हमें निकालनी है जो parabola के लिए है। parabola है x square equal to eight y, अब उसकी स्लोप हमें पता है टेन थीटा है। अब इसकी स्लोप निकालो, यहाँ से इसको डिफ्रेंशिएट कर देंगे क्योंकि स्लोप ऑफ टेंजेंट निकालनी है ना हमें, स्लोप इक्वेशन निकालनी है तो इक्वेशन के लिए हमें स्लोप चाहिए, तो स्लोप चाहिए तो स्लोप इसको डिफ्रेंशिएट करो, एक्स स्क्वायर का differentiation two x equals to eight d y by d x. तो यहाँ से d y by d x की वैल्यू क्या आ गई, two x by eight, two x by eight होता है एक्स बाई फोर, और ये वैल्यू स्लोप आ गई, ये स्लोप किसके इक्वल है, टेन थीटा के इक्वल, ये हमें पता है। ठीक है, क्योंकि वो लाइन एक्स एक्सिस के साथ थीटा एंगल बना रही है, थीटा एंगल बना रही है, तो इस स्लोप हो गई। तो यहाँ से हमारे पास क्या हो जाएगा, एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी, four tan theta, four tan theta, x equal to four tan theta हो गया तो वाई कोऑर्डिनेट क्या हो जाएगा हमारे पास, x equal to four tan theta हुआ तो, तो इस क्योंकि वो parabola को टच कर रहा है ना, तो अभी एक्स, एक्स की value four tan theta put करके देखते हैं, तो x equal to four tan theta का होल स्क्वायर हो जाएगा क्योंकि इस parabola के अंदर पुट कर रहा है, equal to eight y, four tan theta का होल स्क्वायर क्या होगा, sixteen tan square theta equals to eight y, तो एट टू जा सिक्सटीन, तो वाई की वैल्यू क्या होगी, two tan square theta, y equal to two tan square theta. तो ये हमारे पास पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट है उस, उस टेंजेंट के parabola पर, क्या है, four tan theta comma two tan square theta. ठीक है, तो इक्वेशन ऑफ टेंजेंट क्या हो जाएगी हमारे पास इस parabola के लिए, y minus y one coordinate क्या है, two tan theta, two tan square theta equal to slope m, m की वैल्यू क्या है, तो वो एक्स एक्सिस के साथ थीटा एंगल बना रही है, तो slope m equal to tan theta है हमारे पास, तो m equal to tan theta put कर देंगे स्लोप की value into x minus x one क्या है, फोर टेन थीटा। तो ये मेरे पास इक्वेशन ऑफ टेंजेंट हो जाएगी उस parabola के लिए जो एक्स एक्सिस के साथ थीटा एंगल बना रही है। तो क्या हो जाएगा, y equals to x tan theta और यहाँ से आ जाएगा minus four tan square theta और ये जो लेफ्ट हैंड साइड है ये टू इधर जाएगा plus two tan square theta. तो क्या बन जाएगा, माइनस फोर है और प्लस टू है तो minus two tan square theta. Y is equals to x tan theta minus two tan square theta. ये मेरे पास इक्वेशन ऑफ टेंजेंट आ गई। ठीक है, अब अब यहाँ से हम क्या करते हैं, इसको टेन थीटा से डिवाइड करते हैं दोनों तरफ। तो ये वैसे इक्वेशन ऑफ टेंजेंट तो हो गई, y is equal to x tan theta minus two tan square theta, y is equal to x tan theta minus two tan square, y is equal to x tan theta minus, तो यहाँ पर y में तो हमारे पास दो ही इक्वेशन दे रखी है, ये तो x में है, तो y equal x tan theta minus two tan square theta होना चाहिए, पर यहाँ पर कोट में है, तो हम अब x, x, x के फॉर्म में और निकालने की कोशिश करते हैं। तो x के लिए हमें x लाना है तो यहाँ पर tan theta से डिवाइड करना पड़ेगा, दोनों तरफ tan theta डिवाइड करो तो क्या हो जाएगा, y बाई tan theta, तो वन अपॉन tan theta को लिख देंगे कोट थीटा, और यहाँ पर x हो जाएगा क्योंकि tan theta डिवाइड किया है, minus tan square theta upon tan theta, एक tan theta बच गया। तो x के फॉर्म में क्या आ गया, x equals to y cot theta plus two tan theta, two tan theta. तो x is equals to y cot theta minus two tan theta, x is equals to y cot theta plus two tan theta, y x is equal to y cot theta plus two tan theta means option B यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, तो इसका बी ऑप्शन यहाँ पर हमारे पास करेक्ट हो गया। अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के, आज का नेक्स्ट क्वेश्चन के parabola चैप्टर में। तो इस क्वेश्चन में क्या ये नॉर्मल का क्वेश्चन है हमारे पास, क्या है, if x plus y equal to k is normal to this parabola, तो k की वैल्यू निकालनी है। तो parabola हमें दे रखा है y square equal to twelve x. अब इसको हम कंपेयर करते हैं y square equal to four a x से, तो यहाँ से फोर ए की वैल्यू क्या हो जाएगी ट्वेल्व, तो ए की वैल्यू क्या आ गई थ्री आ जाएगी, four a equal to twelve, तो ए की वैल्यू थ्री हो जाएगी। अब इस parabola के लिए y square equal to four x के लिए इक्वेशन ऑफ नॉर्मल की इक्वेशन क्या होती है, इक्वेशन ऑफ नॉर्मल ये होती है y equals to m x minus two a m minus a m cube. A की वैल्यू हमें पता है थ्री है। अब ये बताओ कि यहाँ पर इक्वेशन ऑफ नॉर्मल दे भी रखी है कुछ टाइप की कि x plus y equal to k, तो इसको इस फॉर्म में लाने के लिए क्या करेंगे, इस फॉर्म में कैसे करेंगे, y equal to minus x plus k हो जाएगा। तो x का ऑप्शन इधर माइनस वन है, इधर x का ऑप्शन क्या है m, तो m की वैल्यू माइनस वन है, यहाँ माइनस वन है तो m की वैल्यू माइनस वन है, a की वैल्यू थ्री है। पुट कर दो इस parabola के इस इस इक्वेशन में m की वैल्यू और a की वैल्यू, तो क्या हो जाएगी y equal to minus x, a की वैल्यू थ्री, m की value minus one, minus one minus two plus two into में a three, two into three six, ए माइनस वन प्लस, क्योंकि ए ए हमारे पास थ्री है, माइनस वन का क्यूब क्या होता है माइनस वन, तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा तो, और ए इज थ्री। तो इक्वेशन ऑफ नॉर्मल क्या होगी, y equals to minus x plus six plus three nine. इसको हम इधर लाएंगे तो एक्स को तो क्या हो जाएगा x plus y equals to nine. ये आ गई equation of normal for the parabola. और equation of normal for the parabola क्या दे रखा है हमें, x plus y equals to k, x plus y equals to k. तो के की वैल्यू क्या हो जाएगी, यहाँ से कंपेयर करेंगे तो के इज इक्वल टू, दोनों को कंपेयर करेंगे, के इक्वल्स टू नाइन हो जाएगा। के नाइन है हमारे पास, तो के नाइन है तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो गया, value of k equals to nine means option B यहाँ पर हमारे पास करेक्ट हो जाएगा। Option B is the correct option. ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारे पास parabola के चैप्टर में। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है जो कि लास्ट क्वेश्चन है इस लेक्चर का हमारे पास parabola चैप्टर का। If a chord which is not a tangent, chord है जो कि टेंजेंट नहीं है इस parabola के लिए, y square equal to sixteen x has the equation two x plus y equal to p, जो कि टेंजेंट नहीं है, कॉर्ड है उस parabola के लिए, उसकी इक्वेशन है two x plus y equal to p and mid point h comma k उसका हमारे पास जो कॉर्ड है उसका mid point h comma k, then which of the following are possible values of p, h और के की पॉसिबल वैल्यूज क्या क्या होंगे। ठीक है, जो जो कॉर्ड है जो कि टेंजेंट नहीं है उसका मिड पॉइंट हमें दे रखा है एच कोमा के, तो वो हमारे पास क्या हो जाएगी, equation of chord with mid point h comma k is, तो equation of chord with mid point h comma k हो तो parabola हमारे पास दे रखा है y square equals to sixteen x, तो ये हम इस y square to four x से कंपेयर करेंगे, फोर ए की वैल्यू सिक्सटीन तो ए की वैल्यू फोर हो जाएगी। तो इक्वेशन ऑफ कॉर्ड क्या हो जाएगी, उसका मिड पॉइंट यदि एच कोमा के है तो वो हमारे पास होती है t is equal to s one, t की वैल्यू क्या होती है x, y y one minus two a times of x plus x one. तो यहाँ से क्या हो जाएगा हमारे पास, वाई वाई वन क्या है क्योंकि t equal to s one है, वाई वन है हमारे पास के माइनस यहाँ पर क्या हो जाएगा eight times of x plus x one क्या है हमारे पास एच, ठीक है, equals to y one square means k square minus sixteen x one, x one की वैल्यू क्या है यहाँ पर एच, क्योंकि h comma k x one y one है हमारे पास। ठीक है, तो यहाँ से कंपेयर करेंगे तो यहाँ पर वैल्यू क्या हो जाएगा हमारे पास, अब ये हमारे पास दे भी रखी है, ये हमारे पास क्या है two x plus two x plus y equal to p है। ठीक है, Two x plus y equal to p, two x plus y equals to p है। तो x के फॉर्म में लेंगे यहाँ से हम, तो यहाँ से हमारे पास इक्वेशन क्या हो जाएगी, इसके फॉर्म में हमारे पास इक्वेशन क्या होगी, y के पहले y k minus eight x minus eight h equals to k square minus sixteen h हो जाएगा हमारे पास। ओके, अब टू एक्स लाने के लिए इसको माइनस फोर से डिवाइड करना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर टू एक्स लाना है ना, क्योंकि टू एक्स यहाँ पर है, माइनस फोर से डिवाइड करेंगे तो क्या हो जाएगा, two x four minus four से डिवाइड करेंगे ये हमारे पास क्या हो जाएगा, माइनस के वाई अपॉन फोर, और ये एट एच इधर जाएगा माइनस सिक्सटीन एच है तो माइनस एट एच हो जाएगा, और minus eight h upon minus four से करेंगे तो टू एच बन जाएगा, और माइनस के स्क्वायर और अपॉन फोर से डिवाइड किया माइनस फोर से तो माइनस तो आगे आएगा फोर हो गया। ठीक है, तो ये इसके इक्वल हो गया। अब यहाँ से हम कंपेयर करते हैं वैल्यूज़, वैल्यूज़ को कंपेयर करेंगे किससे, two x plus y equal to p से कंपेयर करते हैं, तो two x by two x ये तो वन हो जाएगा, वाई का कोएफिशिएंट वन है, इधर क्या है माइनस के बाई फोर, और ये किसके इक्वल है, यहाँ पर क्या है वन है, इसके यहाँ को वाई का कोएफिशिएंट वन है, तो के की वैल्यू क्या आ गई minus four, k equal to minus four आ गया। अब यहाँ से कंपेयर करेंगे कॉन्स्टेंट टर्म, इसमें पी है, इसकी क्या है two h minus k square by four, और ये वैल्यू किसके इक्वल है, पी के इक्वल है। ठीक है, पी के इक्वल है, के की वैल्यू माइनस फोर पुट करो तो two h minus minus four का square sixteen, sixteen upon four equal to p, तो पी की वैल्यू क्या होगी two h minus sixteen by four is four, ये वैल्यू ऑफ पी आ गई। ओके, वैल्यू ऑफ पी आ गई हमारे पास। अब हमें किसको कंपेयर करना है, क्या वैल्यू निकालनी है हमें, अब हमें ये वैल्यू आ गई। अब हमारे पास एच आ सकता है क्योंकि पी की वैल्यू एच की टर्म्स में आ गई, एच की वैल्यू नहीं निकल रही है, के की वैल्यू माइनस फोर आ गई। अब हम ऑप्शंस में चेक करेंगे, ऑप्शंस से पूछा गया, क्वेश्चन में पूछा है कि which of the following is are possible values of P H K, तो पी की वैल्यू क्या आई है हमारे पास two h minus four, k is equal to minus four, k is equal to minus four देखो पहले वही ऑप्शन करेक्ट है, एक बी ऑप्शन है और एक सी ऑप्शन, यही हमारे पास करेक्ट आ रहे हैं। अब बी और सी को देखते हो, बी में देखें एच यदि थ्री लेते हैं तो पी की वैल्यू टू हो रही है, एच की वैल्यू थ्री लो तो थ्री लेते हैं तो एच की वैल्यू थ्री लेने पर three into two six minus four equal to two हो रही है पी की वैल्यू, यस, तो के की वैल्यू तो माइनस फोर थी थी तो बी ऑप्शन करेक्ट हो गया। सी ऑप्शन भी देख लेते हो क्योंकि के इक्वल टू माइनस फोर इसमें भी है हमारे पास, तो h is equal to two लेने पर पी की वैल्यू माइनस टू हो रही है, h is equal to two लो यहाँ पर टू इंटू में टू फोर माइनस फोर, पी की वैल्यू जीरो आनी चाहिए पर पी की वैल्यू माइनस टू बोल रहे थे, ये इनकरेक्ट हो जाएगा। तो ओनली ऑप्शन कौन सा करेक्ट हो जाएगा, B option is the correct option, यही वैल्यू हमारे पास पी एच के की वैल्यू देगा। तो ये हमारे पास लास्ट क्वेश्चन था इस लेक्चर का, parabola चैप्टर का। अब हम नेक्स्ट लेक्चर में हम करने वाले हैं next chapter ellipse. Okay, so thank you.
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।